आज हम बनाएंगे एक बहुत ही सॉफ्ट स्पॉन्जी banana cake और बिना मैदा यूज़ किए गेहूं के आटे के साथ बनाएंगे आज हम इसे। और बिना Eggs और बिना ओवन घर की नॉर्मल कढ़ाई में बनेगा आज का ये केक, पर फिर भी ये बहुत ही सॉफ्ट और एकदम स्पॉन्जी बनता है। तो आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा और अगर आपको आज की ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ ये दो अच्छे से पके हुए केले लिए हैं। अगर आपके पास को ओवर राइप केले हों जिसे हमें लगे कि ये फेंकने पड़ेंगे, यूज़ में नहीं आ सकते, तो उन केले से भी आप ये केक बना सकते हैं। तो बस इसे इस तरह से छोटे टुकड़ों में काट के एक ग्राइंडर जार में डाल लेंगे और साथ में मैं इसमें डाल रही हूँ आधा कप प्लस दो बड़े चम्मच चीनी। इसी के साथ हम अपने केले को पीस लेंगे, तो हमें एक्स्ट्रा पाउडर शुगर बनाने की भी ज़रूरत नहीं है इसमें। तो बस इसे ग्राइंड कर लेंगे। तो अब हमारा ये ग्राइंड करने के बाद मिक्सचर तैयार है। अब हम इसे निकाल लेंगे एक बोल में और इसके बाद अब हम अपना केक बनाएंगे। तो उसके लिए सबसे पहले हम अपने होममेड ओवन को गर्म होने के लिए रख देंगे। तो कोई भी मोटे तले वाली कढ़ाई ले लेंगे, उसमें थोड़ा नमक डाल देंगे, नॉर्मल खाने वाला नमक है ये। और इसके ऊपर अब हम एक स्टैंड रखेंगे। इसकी जगह किसी प्लेट या कटोरी को उल्टा करके भी रख सकते हैं आप। और ऊपर से इसे ढक के मीडियम फ्लेम के ऊपर 10 मिनट तक गर्म होने देंगे। और एक तरफ मोल्ड को भी तैयार कर लेंगे। तो मैंने यहाँ ये रेक्टेंगुलर मोल्ड लिया है और इसे हम पहले अच्छे से ग्रीस कर लेंगे। तो इस तरह से इसे ग्रीस करने के बाद आप चाहें तो इसमें बटर पेपर लगा सकते हैं या फिर इसे थोड़ा आटे या मैदे से डस्ट कर लीजिए। तो उसके लिए थोड़ा आटा लिया मैंने यहाँ, इसे हम डालेंगे इस तरह से और सारे मोल्ड को अच्छे से कोट कर लेंगे। और क्योंकि मैं आज ये केक आटे से बना रही हूँ तो इसलिए मैंने इसे आटे से डस्ट किया, आप मैदा भी यूज़ कर सकते हैं। तो बस इस तरह से उल्टा करके टैप करेंगे ताकि जो एक्स्ट्रा आटा वो निकल जाए। तो बस हमारा ये मोल्ड अब तैयार है, इसे अब हम एक साइड पर रख देंगे। और इसके बाद ये जो केले का मिक्सचर हमने बनाया था इसमें अब हम डाल रहे हैं आधा कप ऑयल और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे तकरीबन 30-40 सेकंड तक। तो बस इस तरह से इसे मिक्स करने के बाद अब हम अपने इस बोल के ऊपर रखेंगे एक छन्नी और इसमें मैं डाल रही हूँ सवा कप यानी कि एक कप प्लस एक चौथाई कप आटा। नॉर्मल गेहूं का आटा यूज़ किया मैंने यहाँ, जिसे हम रूटीन में रोटी बनाते हैं। और साथ में मैं डालूंगी एक छोटा चम्मच बेकिंग पाउडर, आधा छोटा चम्मच बेकिंग सोडा और एक पिंच हम इसमें नमक डाल देंगे। तो बस इन सारी चीज़ों को छान लेंगे ताकि इसमें कोई भी लम्स ना रहे। तो बस इस तरह से इसे छानने के बाद अब हम इसे किसी स्पैचुला से मिक्स करेंगे। तो इस तरह से इसे हल्के हाथों से कट और फोल्ड करते हुए मिक्स कर लेंगे। ध्यान रखिए कि इस मिक्सचर को ओवर मिक्स बिल्कुल भी नहीं करना है, बस हल्के हल्के हाथों से मिक्स करेंगे इसे हम। तो इसे मिक्स करने के बाद अब हम इसमें दूध ऐड करेंगे। तो मैंने यहाँ आधा कप दूध लिया है और इसे हम थोड़ा-थोड़ा करके इसमें डालते जाएंगे और इसका एक बैटर तैयार कर लेंगे। तो बस इसे मिक्स करने के बाद अब हमारा ये बैटर बिल्कुल तैयार है और आप देख रहे हैं इसकी कंसिस्टेंसी, तो बिल्कुल ऐसा बैटर बनाना है हमें। और एंड में ना अब मैं इसमें आधा छोटा चम्मच वनीला एसेंस ऐड कर रही हूँ, ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आप इसे स्किप कर सकते हैं। और साथ में मैं डाल रही हूँ तीन से चार बड़े चम्मच चोको चिप्स। आप चाहें तो इसे बिना चोको चिप्स के प्लेन भी बना सकते हैं या फिर इसकी जगह कोई ड्राई फ्रूट्स भी डाल सकते हैं आप इसमें। तो बस इसे भी एक बार अच्छे से हल्के हाथों से मिक्स कर लेंगे।
और इसके बाद अब हम बिल्कुल एंड में इसमें डालेंगे एक छोटा चम्मच वाइट विनेगर और इसे साथ के साथ मिक्स कर लेंगे। तो ध्यान रखिए कि इसे साथ के साथ मिक्स कर लेना है, बट बिल्कुल हल्के हाथों से मिक्स करेंगे अभी भी हम इसे। तो बस बैटर अब हमारा तैयार है और अब हम इसे डाल देंगे अपने इस मोल्ड में और इसके बाद इसे टैप करेंगे। तो बस मोल्ड अब हमारा तैयार है और इधर ये जो कढ़ाई हमने गर्म होने के लिए रखी थी, अब ये भी काफ़ी अच्छे से गर्म हो गई है। तो काफ़ी अच्छी हीट आ रही है इसमें से। तो अब हम केयरफुली इसे इसमें रख देंगे और इसे ऊपर से ढक के लो मीडियम फ्लेम के ऊपर पकाएंगे तकरीबन 35 से 40 मिनट तक। और ये जो टाइमिंग्स हैं ये थोड़ी आगे पीछे हो सकती हैं, तो आप 30 मिनट के बाद इसे ज़रूर चेक करिएगा। और अवन में बनाने के लिए आपको इसको प्री हीटेड अवन में 180 डिग्री पर बेक करना तकरीबन 35 से 40 मिनट तक या तब तक जब तक कि टूथपिक बिल्कुल क्लियर ना आ जाए। तो इस केक को पकते हुए पूरे 40 मिनट हो गए हैं। अब हम इसे एक बार चेक कर लेंगे। तो आप देख रहे हैं कि केक काफ़ी अच्छे से फूल गया है। तो बस एक बार हम इसमें टूथपिक डाल के इंसर्ट करके देखेंगे तो आप देख रहे हैं कि ये बिल्कुल क्लियर है। इसका मतलब है कि केक बिल्कुल पक गया है। तो बस अब हम इसे निकाल लेंगे और एक रैक के ऊपर रख देंगे ताकि जो केक है ये थोड़ा ठंडा हो जाए। और इसे मैं थोड़े कपड़े से ढक के रखूँगी ताकि जो ऊपर की सरफेस है ना ये ड्राई ना हो। तो बस थोड़ी देर के बाद अब हमारा ये केक थोड़ा ठंडा हो गया है। अब हम इसे डीमोल्ड कर लेंगे। तो पहले चाकू से इसकी साइड्स को छुड़वा लेंगे और इसके बाद इसे किसी भी बोर्ड या प्लेट के ऊपर उल्टा करेंगे और निकाल लेंगे। तो बहुत ही आसानी से बाहर आ जाएगा ये। तो इसी के साथ तैयार है हमारा ये गेहूं के आटे से बना हुआ banana cake. और आप देख रहे हैं इसका टेक्सचर कि कितना एकदम जालीदार है, बहुत ही सॉफ्ट और एकदम स्पॉन्जी बनता है ये। और आपने देखा कि बिना Eggs और बिना ओवन घर की नॉर्मल कढ़ाई में बनाया है इसे हमने। तो बहुत ही आसान है इसे बनाना, आप भी इसे ज़रूर ट्राई करिएगा। और अपने इस केक को आप अपनी शाम की चाय या कॉफ़ी के साथ एंजॉय करें, ये आपको बहुत पसंद आएगा। तो कैसी लगी आपको आज की ये रेसिपी मुझे ज़रूर बताइएगा। और अगर आपको आज की ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।